नमस्कार, मैं PINTOO KANAUJIA, प्रवक्ता जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान रामपुर कारखाना देवरिया, उत्तर प्रदेश। आज हम लोग डीएलएड द्वितीय सेमेस्टर के सामाजिक अध्ययन विषय से इतिहास के टॉपिक मौर्योत्तर काल की राजनीतिक स्थिति के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। मौर्य काल तक हम लोग पढ़ चुके थे। मौर्य काल के बाद गुप्त काल तक बीच में लगभग 500 का 500 वर्षों का गैप है। कुछ लोगों का कहना था कि हम सीधे गुप्त काल को पढ़ाएँ, लेकिन हम सीधे गुप्त काल नहीं पढ़ा सकते, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप लोग इतिहास पढ़ रहे हैं तो इतिहास पर, इतिहास में चूँकि हम पहले भी बता चुके हैं कि क्रमबद्धता होती है, कहीं कोई गैप नहीं होता है। और जब हम इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं तो हमें उस काल से जिस काल में मानव पृथ्वी पर उत्पन्न हुआ था, उद्भव हुआ था, किस क्रम में उसके सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित विकास करके इंसान आज इस आधुनिक दौर में प्रवेश किया है। तो भारत के इतिहास के संदर्भ में अगर हम बात करें तो मौर्य काल के बाद अगर सीधे हम गुप्त काल पढ़ाते तो बीच में लगभग 500 वर्षों का जो समय है, इसकी जानकारी आपको नहीं मिल पाती और आप इतिहास का संपूर्ण अध्ययन नहीं कर पाते, क्योंकि बीच में गैप हो जाने से आपको चीज़ें समझ में भी नहीं आती। इसलिए इस काल को पढ़ना ज़रूरी है और परीक्षा के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। आप लोग ये मान के मत चलिए कि ये जो पढ़ाई हो रही है केवल डीएलएड के लिए है, डीएलएड सिलेबस के लिए है। चूँकि इतिहास है तो हम इतिहास को संपूर्णता के साथ अध्ययन करेंगे ताकि कहीं से आपको कोई दिक्कत ना हो। इसलिए हम इस काल को पढ़ा रहे हैं। ये भी काफ़ी लंबा पीरियड है और इस पीरियड में तमाम तरह की राजनीतिक, सांस्कृतिक और आर्थिक घटनाएँ घटी हैं जो इतिहास के पन्नों में बहुत महत्वपूर्ण रही हैं।
आप लोग अन्य परीक्षाओं में पूछे गए इतिहास के प्रश्नों को देखिएगा। इस बीच इस बीच जो 500 वर्ष का समय है, काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। कुछ फैक्ट तो बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टेड हैं, हम उन सब पर चर्चा करेंगे। बहुत विस्तृत नहीं, बहुत संक्षेप में हम चर्चा करेंगे ताकि हम समय से अपने सिलेबस को भी पूरा करा सकें। और हमारी जो कोशिश है कि आप इतिहास को एक क्रमबद्ध तरीके से जान सकें, इस प्रयास में भी हम सफल हों, ये हमारा प्रयास है। आइए हम लोग मौर्योत्तर काल के विषय में देख लें। तो मौर्योत्तर काल के विषय में हम किस तरह से अध्ययन करेंगे। मौर्योत्तर काल को हम लोग तीन वीडियो में बांट के पढ़ेंगे। यह पहला वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग भारत में भारतीयों द्वारा स्थापित राज्यों के उत्थान और पतन के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। दूसरे वीडियो में हम देखेंगे कि भारत पर कुछ विदेशी आक्रमण हो रहे थे, महत्वपूर्ण आक्रमण हैं। लगातार भारत पे चार आक्रमण हुए इन 500 वर्षों में। सबसे पहले यवन लोगों का आक्रमण हुआ, फिर शकों का, फिर पहलव या पल्लव, और चौथा जो है कुषाणों का। ये हमारा दूसरा वीडियो में होगा। तीसरे वीडियो में इस बीच की प्रशासनिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था और धार्मिक व्यवस्था के विषय में हम जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, करेंगे। आप लोग थोड़ा धैर्य रखिए और धैर्य रखेंगे तो आप इतिहास को अच्छी तरह समझ पाएंगे, क्योंकि सीधे अगर हम मौर्य वंश से गुप्त वंश पर पहुंच जाते हैं तो लगभग 500 वर्ष का गैप हो जाता और ये इस बीच घटी घटनाओं के विषय में और जो परिवर्तन हुए हम नहीं जान पाएंगे, तो हमारा इतिहास अधूरा रह जाएगा। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले भूमिका देखते हैं। तो मैंने वही बात लिखी है जो अभी मैंने बताया कि मौर्य साम्राज्य के पतन एवं गुप्त साम्राज्य के उद्भव के लगभग 500 वर्षों के काल को राजनीतिक उथल-पुथल का काल माना जाता है। यह उथल-पुथल का काल इसलिए माना जाता है कि एक तरफ जहां भारत में, चूँकि मौर्य काल में हम देखें कि मौर्यों ने भारत में प्रथम प्रथम बार, पहली बार एक अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना की थी, जिसका विस्तार हिमालय से ब्रह्मगिरी तक था। तो उधर आप देखें कि पश्चिम में पूरा अफ़गानिस्तान और पूरब में बंगाल तक, उड़ीसा तक फैला हुआ था। तो इस तरह का साम्राज्य इस पीरियड में स्थापित नहीं हो पा रहे हैं। छोटे छोटे साम्राज्य स्थापित हो रहे हैं। अपवाद के रूप में कुषाणों का साम्राज्य एक बड़ा साम्राज्य है, लेकिन वो भी अस्थायी नहीं रह पाया। तो यह राजनीतिक उथल पुथल काल माना जाता है। और हम अभी बताए हैं कि इसी इसी बीच विदेशी आक्रमण हो रहे हैं पश्चिमोत्तर भारत के, के तरफ़ से। तो वे काफ़ी भारत में अस्थिरता उत्पन्न कर रहे हैं अस्थिरता का दौर है। साथ ही भारत का संबंध इस युग में इस युग में एशिया तथा यूरोप के साथ होता है और बहुत तीव्र गति से भारत का आर्थिक और सांस्कृतिक अंतर संबंधों का काल है यह। आप देखेंगे कि आर्थिक क्षेत्र में भारत काफ़ी विकास करता है, उसके विषय में हम चर्चा करेंगे आगे। और सांस्कृतिक क्षेत्र में भी, सांस्कृतिक क्षेत्र में हम इस संदर्भ में समझ सकते हैं कि भारत में जो कला के क्षेत्र में मथुरा और गांधार शैली की बात करते हैं तो गांधार शैली पर यूनानी प्रभाव था और कुषाणों ने चूँकि वो भी विदेशी ही माने जाते हैं, भारत में सांस्कृतिक क्षेत्र में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया। इस संदर्भ में हम इस चीज़ को समझने का प्रयास करेंगे। तो इन संदर्भ, इन अंतर संबंधों में भारत की भी महत्वपूर्ण भूमिका है, विशिष्ट भूमिका है और भारत बहुत महत्व प्राप्त करता है। तो आइए हम भारत की मौर्योत्तर काल की राजनीतिक स्थिति के विषय में अब जानकारी प्राप्त करें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे शुंग वंश की, क्योंकि हम जानते हैं कि मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था। बृहद्रथ जिस समय अपने सैनिकों का निरीक्षण कर रहा था तो बृहद्रथ बृहद्रथ का ही मुख्य सेनापति पुष्यमित्र शुंग बृहद्रथ की हत्या करके एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में शुंग वंश की स्थापना करता है। पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मण वंश से संबंधित है और इसे ब्राह्मण धर्म के पुनर्स्थापक के रूप में भी जाना जाता है।
इसने दो अश्वमेघ यज्ञ कराए थे, जिसके पुरोहित पतंजलि। पतंजलि के विषय में आप जानते ही होंगे कि इन्होंने महाभाष्य नामक ग्रंथ की रचना की थी, जो पाणिनि के अष्टाध्यायी पर एक टीका है। तो पुष्यमित्र सिंह शुंग दो अश्वमेघ अश्वमेघ यज्ञ कराया था। मित्र शुंग को बौद्ध ग्रंथ बौद्ध विरोधी मानते हैं। तमाम रेफरेंस प्राप्त होते हैं जिसमें लिखा गया है कि अशोक ने जो चौरासी हज़ार स्तूपों की का निर्माण कराया था, पुष्यमित्र शुंग ने उनको नष्ट कर दिया था। ऐसा बौद्ध ग्रंथ और बौद्धिस्टों का मानना है। पुष्यमित्र शुंग के समय की दो महत्वपूर्ण घटनाएँ, एक विदर्भ का युद्ध, विदर्भ का युद्ध और दूसरा भारत पर यवनों का आक्रमण। तो आइए हम विदर्भ विदर्भ के युद्ध के विषय में बात करें। तो विदर्भ का युद्ध जो है वह जैसा कि हम जानते हैं कि मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ के ही शासनकाल में बृहद्रथ के दरबार में दो गुट बन जाते हैं। एक उन, उसके मंत्रियों का गुट अर्थात अमात्य वर्ग था और दूसरा जो है सैनिक गुट। तो जिस समय पुष्यमित्र शुंग विद्रोह करके शुंग वंश की स्थापना करता है, उसी समय विदर्भ में बृहद्रथ के सचिव का साला यज्ञसेन विद्रोह करके विदर्भ में स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर लेता है। यह पुष्यमित्र शुंग के लिए काफ़ी परेशानी का कारण बनता है। परिणाम परिणाम स्वरूप पुष्यमित्र शुंग विदर्भ पर आक्रमण कर यज्ञ सेन को पराजित कर विदर्भ पर अधिकार कर लेता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण घटना है, भारत पर यवन आक्रमण। पुष्यमित्र शुंग यवनों को पराजित करता है, जिसकी सूचना हमें पतंजलि के महाभाष्य, गार्गी संहिता तथा कालिदास के की रचना मालविकाग्निमित्रम से प्राप्त होता है।
इस तरह के प्रश्न कई बार परीक्षा में पूछे गए हैं कि किस साक्ष्य के माध्यम से पता चलता है कि शुंग वंश के वंश के शुंग वंश के शासनकाल में यवनों का आक्रमण हुआ था, या पुष्य मित्र शुंग के शासनकाल में यवनों का आक्रमण हुआ था भारत पे, तो आप इन रेफरेंस को दे सकते हैं। शुंग वंश के नवे शासक भागभद्र, जिसको भागवत भी लिखा है कहीं कहीं, के शासनकाल में तक्षशिला के यवन शासक इंटियालकिट्स के राजदूत हेलियोडोरस विदिशा आया था और भागभद्र के सहयोग से वासुदेव के सम्मान में गरुड़ स्तंभ का निर्माण कराया था। बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है यह, बहुत बार परीक्षाओं में पूछा है, क्योंकि यह हिंदू धर्म से संबंधित, विशेषकर वैष्णव धर्म से संबंधित यह प्रथम अभिलेखी साक्ष्य है। तो इसको आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। दूसरी महत्वपूर्ण घटना, जिस मनुस्मृति की हम बात करते हैं, उस मनुस्मृति का वर्तमान रूप की रचना इसी युग में हुई थी। शुंग वंश के अंतिम शासक देवभूति की हत्या कर वासुदेव पचहत्तर ईसा पूर्व में कण्व वंश की स्थापना किया था। इस वंश के इतिहास के विषय में बहुत ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होती है, बहुत महत्वपूर्ण घटनाएँ नहीं हुई हैं। वासुदेव ने नौ वर्ष तक शासन किया, तत्पश्चात तीन और शासक हुए, अर्थात इस वंश के चार शासकों का रेफरेंस प्राप्त होता है: वासुदेव, भूमिमित्र, नारायण और सुधर्मा। सुधर्मा कण्व वंश का अंतिम शासक था। ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में शुंग वंश एवं कण्व वंश के पतन के बाद दो राजनीतिक शक्तियां प्रबल होती हैं। एक शक्ति जो है वो ऊपरी दक्कन, अर्थात ये दक्षिण भारत की बात हो रही है, दक्षिण भारत में आंध्र प्रदेश के ऊपर के हिस्से की बात हो रही है। दक्कन में सातवाहन वंश और यहीं पे देखिए सातवाहन वंश के बाद वाकाटक वंश है तथा कलिंग क्षेत्र में चेदी वंश। आइए हम सातवाहन वंश की बात करें। देखिए, सातवाहन वंश का इतिहास बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा के दृष्टिकोण से, और आप तमाम परीक्षाओं में देखे होंगे इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ अभी हम राजनीतिक इतिहास की बात कर रहे हैं। जब हम सामाजिक और आर्थिक इतिहास पढ़ेंगे तो वहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट बताएंगे आपको जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण होगा। तो हम यहाँ सातवाहन वंश की बात करें तो पुराणों में सातवाहन वंश को आंध्र जाति या आंध्र भृत्य कहा गया है। इनकी राजधानी महाराष्ट्र में प्रतिष्ठान था। इस वंश का संस्थापक सिमुक था। कहा जाता है सिमुक ने कण्व वंश के अंतिम शासक सुधर्मा को पराजित कर सातवाहन वंश की स्थापना किया था। इस वंश का प्रथम महत्वपूर्ण शासक सातकर्णी प्रथम था। इसके उपलब्धियों के विषय में हमें जानकारी नायनिका के नासिक लेख से होता है। इसने भी दो अश्वमेध यज्ञ तथा एक राजसूय यज्ञ किया था। देखिए, अगर हम डिटेल पढ़ते तो काफ़ी इनके विषय में इनके युद्ध अभियान और तमाम चीज़ें हैं, लेकिन हम हमारे पास चूँकि हमारे सिलेबस से इस तरह के प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा इस पर ध्यान नहीं देंगे। लेकिन यह है कि हमें जानना चाहिए कि कौन-कौन शासक थे, पीरियड जानना चाहिए कौन सा पीरियड है और कहाँ पे शासन कर रहे हैं, इसलिए हम इस चीज़ को बता रहे हैं। दूसरा महत्वपूर्ण शासक हाल है। हाल हाल एक योग्य शासक है। इसकी पहचान एक महा, एक महान कवि तथा कवियों के आश्रयदाता के रूप में होती है। इसने गाथा सप्तशती, देख लीजिए, इसको याद कर लीजिए क्योंकि कई बार प्रश्न पूछा है कि गाथा सप्तशती किसकी रचना है, तो आप हाल, हाल जो है सातवाहन शासक था। गाथा सप्तशती नामक प्रकृत भाषा में मुक्तक काव्य की रचना की थी। सातवाहन वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक गौतमी पुत्र सातकर्णी था, जिसके विषय में हमें रेफरेंस मिलने लगते हैं शासन पीरियड का। तो कुछ इतिहासकारों ने लिखा है कि यह 106 से 130 ईस्वी तक शासन किया था। इसके पहले के शासक जो हैं उनके विषय में यही लिखा है कि ये 30 वर्ष शासन किए तो 26 वर्ष शासन किए। स्पष्टता मतलब कि सन नहीं लिखा गया है, नहीं जानकारी मिलती, यहाँ हमें मिलने लगता है। तो बताया गया इस वंश का ये सबसे महान शासक था। इसके सैनिक विजयों की जानकारी इसकी माँ वलश्री के नासिक प्रशस्ति से मिलती है। देखिए, प्रशस्तियों के विषय में भी तमाम जानकारी आप किताब पढ़ेंगे और डिटेल पढ़ेंगे तो मिलेगा। तो नासिक प्रशस्ति सातवाहनों के लिए महत्वपूर्ण है, काफ़ी कुछ जानकारी इनके इतिहास के विषय में मिलता है। इसका साम्राज्य उत्तर में मालवा से लेकर दक्षिण में कर्नाटक तक फैला था। उसने राज राज तथा विंध्य नरेश की उपाधि ग्रहण की थी। नासिक अभिलेख में इसे अद्वितीय ब्राह्मण अद्वितीय ब्राह्मण पूछा जाता परीक्षा में, अद्वितीय ब्राह्मण किसे कहा गया है, तो ये सब ध्यान रखिएगा। तथा वेदों का आश्रय दाता कहा गया है इसको। गौतमीपुत्र सातकर्णी के सैनिक अभियान बहुत डिटेल किताबों में मिलते हैं, इसमें नासिक अभियान ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला जो महत्वपूर्ण शासक है विशिष्टि पुत्र पुलमावी है। इसका जो शासनकाल है वो 130 से एक सौ चौवन ईस्वी है। इसको दक्षिण पतेश्वर, इसको दक्षिणा पथेश्वर कहा जाता है। इस वंश का अंतिम महत्वपूर्ण शासक यज्ञ श्रीपुल मावी था। इसके सिक्के पर दो पतवार वाला जहाज का चित्र वाला सिक्का प्राप्त हुआ है। देखिए, यज्ञ श्री पुलमावी एक महत्वपूर्ण शासक है और इसके जो सिक्के पे पतवार वाला जहाज का के चित्र वाला सिक्का की हम बात कर रहे हैं, कई परीक्षाओं में पूछ चुका है। इससे या इसका यह यह महत्व है कि इससे जो है सातवाहनों के नौसेना तथा समुद्र विजय का अनुमान लगाया जा सकता है। देखिए, यहाँ पर हम हम दक्षिणा पतेश्वर लिखे हैं, दक्षिणा पथेश्वर है, इसको आप लोग सही कर लीजिएगा। सातवाहन वंश के बाद सातवाहन वंश के ही अवशेषों पे जब सात, देखिए एक चीज़ और बता दें आपको, सातवाहन वंश उस समय का या प्राचीन भारत का एक ऐसा शासन है जिसने लगभग 300 वर्षों तक, यानी कि लगभग चार शताब्दियों तक शासन किया है। काफ़ी लंबा शासन माना जाता है सातवाहनों का, और सातवाहनों के 30 राजाओं का उल्लेख प्राप्त होता है, जिसमें से हम कुछ राजाओं के विषय में बात किए हैं। तो सातवाहन कई मामले में बहुत विशेष हैं। आगे जब हम आपको पढ़ाएंगे इनका आर्थिक और सामाजिक इतिहास, तो वहाँ पर हम बार बार इंडिकेट करेंगे। सातवाहन वंश को आप लोग इग्नोर न करिएगा। सातवाहनों के ही अवशेष पर वाकाटक वंश की स्थापना हुई थी।
यह प्रायद्वीपीय भारत में, प्रायद्वीपीय भारत के विषय में आप लोग तो जानते ही होंगे कि दक्षिण जो है और इधर विंध्य पर्वत के, के उधर भूगोल में आप लोग देखेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत किसे कहा गया है। प्रायद्वीपीय भारत मतलब कि तीन ओर से पानी और बीच का जो क्षेत्र है नीचे वाला भारत का, उसे हम प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं। उसका काफ़ी विस्तार है। फिर कभी क्लास में मौका मिला तो हम ग्राफ के माध्यम से उसको बताने का प्रयास करेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत का क्या मतलब है। तो हम अभी बात कर रहे थे सातवाहन वंश के ही अवशेष पर वाकाटक वंश की स्थापना हुई थी। इस वंश के संस्थापक विंध्य शक्ति था। प्रवरसेन इस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। देखिए यहाँ पर सबसे के जगह पर गलत टाइप हो गया है, तो आप उसको सही कर लीजिएगा। शक्तिशाली शासक था और यह पीसीएस 2008 और इसके पहले भी दो, यानी कई परीक्षाओं में यह प्रश्न पूछा जा चुका है कि वाकाटक वंश का कौन सा शासक चार अश्वमेध यज्ञ किए किए थे, या कुछ दे सीधे कि कौन सा ऐसा शासक, निम्न में से कौन सा शासक चार अश्वमेध यज्ञ किया था, तो प्रवरसेन था। तो प्रवरसेन इस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। उसने वाकाटक साम्राज्य को उत्तर में मध्य प्रांत तथा बुंदेलखंड से लेकर दक्षिण में उत्तरी हैदरा हैदराबाद तक विस्तृत कर दिया। प्रवरसेन ने चार अश्वमेध यज्ञ किए किए थे। नागपुर केंद्र के बाद में जब वाकाटक वंश का पतन होता है तो जगह जगह जो है वाकाटक वंश के शासक शासन करने लगते हैं। तो नागपुर केंद्र के एक वटाक वाकाटक शासक रुद्रसेन द्वितीय के साथ गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसको हम चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहते हैं, ने अपनी पुत्री प्रभावती गुप्त का विवाह किया था। जब हम गुप्त वंश पढ़ेंगे तो यहाँ पर इस चीज़ को हम फिर से बात करेंगे इस विषय पर और देखेंगे कितना महत्वपूर्ण हो जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य की जो स्ट्रेटजी थी साम्राज्य विस्तार की, उसमें विवाह वाली जो स्ट्रेटजी है, उस स्ट्रेटजी में हम यहाँ पर वाकाटक शासकों के साथ उसके संबंध पर जब बात करेंगे तो वहाँ बताएंगे कि उसने अपनी पुत्री प्रभावती गुप्त का विवाह वाकाटक शासक रुद्रसेन द्वितीय के साथ किया था। आइए हम अब दूसरे क्षेत्र की बात करें जो कलिंग के तरफ साम्राज्य की स्थापना हुई थी। जैसा कि हम जानते हैं कि अशोक ने कलिंग को अपने अधीन कर लिया था, लेकिन मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद जो अव्यवस्था फैली, उस अव्यवस्था का लाभ उठा के महामेकवाहन चेदी वंश की स्थापना किया था। इस वंश का सबसे महान शासक खारवेल था। बहुत महत्वपूर्ण बात है। खारवेल से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए हैं परीक्षाओं में, पूछा जाता है, तो यहाँ पे इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। उड़ीसा के भुवनेश्वर से तीन मील दूर उदयगिरी पहाड़ी की हाथी गुम्फा से इसका बिना तिथि का अभिलेख प्राप्त हुआ है, जिससे उसके बचपन, शिक्षा, राज्याभिषेक तथा साम्राज्य विस्तार का लगभग तेरह वर्षों के शासनकाल का क्रमबद्ध विवरण इस अभिलेख के माध्यम से प्राप्त होता है। यह अभिलेख खारवेल के इतिहास जानने का एकमात्र स्रोत है, जिससे पता चलता है कि खारवेल ने दक्षिण भारत के चोल, चेर, पांड्यों को पराजित किया था। देखिए, जब दक्षिण भारत का इतिहास हम लोग पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम लोग चोर, चेर, पांड्यों के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इन शासकों को खारवेल ने पराजित किया था। खारवेल जैन धर्म का अनुयायी था तथा जैन धर्म के प्रचार और प्रसार में इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। खारवेल का हाथी गुम्फा अभिलेख, ये आप याद रखिएगा। खारवेल किस वंश से जुड़ा हुआ था? तो कलिंग का चेदी वंश। इस प्रकार आज हम लोगों का यह वीडियो समाप्त हो रहा है। क्योंकि अब आगे हम लोग दूसरे वीडियो में भी राजनीतिक इतिहास के विषय में ही जानकारी प्राप्त करेंगे। उसमें हम में हम पढ़ेंगे कि भारत में इन 500 वर्षों के पीरियड में जो विदेशी आक्रमण हो रहे हैं और विदेशी साम्राज्य स्थापित हो रहे हैं, तो उसके विषय में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। बहुत महत्वपूर्ण है। उसमें विशेषकर शकों और कुषाणों के विषय में आपको जानकारी प्राप्त करनी चाहिए, क्योंकि कुषाणों से प्रश्न पूछे जाते हैं और हमेशा पूछे जाते हैं, पूछे जा सकते हैं, क्योंकि कुषाण एक बहुत महत्वपूर्ण राजवंश और विशेषकर कनिष्क और तमाम चीज़ें हैं उसमें, तो हम उस पर जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है, धन्यवाद।